हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sbg Channel में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एमपी बोर्ड के 10th क्लास के। दोस्तों, इस वीडियो में हम ओनली 10th क्लास के बारे में डिस्कस करेंगे कि जो आपके हिंदी मीडियम और जो इंग्लिश मीडियम के जो Exam है, कितने Exam शेष रह गए हैं और आपके कितने Exam होने वाले हैं और आपके जो Exam है कब तक होने वाले हैं। तो हम सबको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 10th क्लास से रिलेटेड। तो जो भी चैनल पहले बार विजिट करें, रिक्वेस्ट करूँ चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को दबा लेना, साथ ही वीडियो को लाइक जरूर कर देना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को करते हैं शुरू। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि हमारे जो 10th क्लास में जो Exam रह गए हैं, वो हमारे जो Exam रह गए हैं दोस्तों 10th क्लास और हिंदी मीडियम। दोस्तों, एक हिंदी मीडियम है और एक हमारा रह गया है इंग्लिश मीडियम। हमने 10th क्लास को दो भागों में डिवाइड किया है, एक हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम। और जो मैंने आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं थ्री डी डायमेंशन के माध्यम से आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, थ्री डी डायग्राम के माध्यम से आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, जिससे क्या है आपको अच्छे समझ में आ जाएगा, क्लियर समझ में आएगा दोस्तों। तो दोस्तों, आप सभी को पता है कि 10th क्लास में आपके हिंदी मीडियम के Exam होना था, एक 19 मार्च को होना था और 23 मार्च को होना था। आप सभी को पता है दोस्तों कि आपके जो Exam होने थे 10th क्लास में वो हिंदी मीडियम के अंतर्गत। सबसे पहले हम बात करेंगे हिंदी मीडियम की बात करने वाले हैं। तो आपके दो Exam होने थे, एक 19 मार्च को होना था, जो 23 मार्च को होना था। तो दोस्तों, आपको जो 19 मार्च को जो Exam होना था वो कंप्लीट ही हो चुका था और 19 मार्च को जैसे ही वो Exam हुआ था वैसे ही एक लॉकडाउन से रिलेटेड जो कि नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया था और जो सारा सिस्टम बंद कर दिया गया था। और आपका जो हिंदी मीडियम का एक Exam रह गया था, ओनली एक Exam, वो 23 मार्च को होने वाला था। तो 23 मार्च को कौन सा Exam होने वाला था दोस्तों? दोस्तों 23 मार्च को जो आपका Exam होने वाला था वो होने वाला था आपका, तो दोस्तों एक तो 19 मार्च को आपका इंग्लिश का होना वाला था, इंग्लिश जनरल का, दो आपका कंप्लीट ही हो चुका है, और एक होने वाला था आपको 23 मार्च का, जो कि होने वाला था आपका हिंदी स्पेशल। ये वाला जो Exam आपका कम्प्लीटली हो चुका है, लेकिन जो आपका हिंदी मीडियम में एक Exam शेष रह गया है। दोस्तों हिंदी मीडियम वाले जितने भी स्टूडेंट हैं उनका ओनली एक ही Exam जो कि शेष रह गया है, जो 23 मार्च को होने वाला था हिंदी स्पेशल का। ओके, और अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि इंग्लिश मीडियम में जो कि कितने Exam शेष रह गए हैं अभी। तो दोस्तों हिंदी इंग्लिश मीडियम में आपके एक 23 मार्च को Exam होने वाला था और एक आपका जो Exam होने वाला था, एक जो 27 मार्च को आपका Exam होने वाला था। ओके, जो 23 मार्च को जो Exam होने वाला था दोस्तों वो होने वाला था हमारा इंग्लिश स्पेशल का। कौन सा होने वाला था? इंग्लिश स्पेशल का। और जो हमारा 27 मार्च को जो Exam होने वाला था वो होने वाला था हमारा दोस्तों हिंदी जनरल का। ओके, तो हमारे जो इंग्लिश मीडियम के अंतर्गत दोनों Exam अभी कंप्लीट नहीं हो पाए थे तब तक जो कि लॉकडाउन कर दिया गया था। आप सभी को पता है दोस्तों कि लॉकडाउन कर दिया गया था और हिंदी मीडियम में हमारे रह गए थे एक Exam.
ओके, हिंदी मीडियम में हमारा कितना Exam रह गया है? हिंदी मीडियम वालों के एक Exam रह गए थे, तेईस मार्च को होने वाला था, अब वो बाद में होगा। और इंग्लिश मीडियम में दो Exam रह गए थे दोस्तों, एक तेईस मार्च को होने वाला था इंग्लिश स्पेशल का और एक सत्ताईस मार्च को होने वाला था हिंदी जनरल का। तो दोनों Exam अब दोस्तों कब होने वाले हैं ये मैं आपको बता दूँ। दोस्तों 10th class में किसी भी Subject का Exam है वो छोड़ा नहीं जाएगा। तीन Subject के जो Exam रह गए तीनों Subject के Exam कराए जाएंगे, तीनों Subject के Exam कराए जाएंगे दोस्तों। 12th class में Only Main Subject के Exam होने थे, लेकिन 10th class में तीनों Subject के Exam कराए जाने हैं। आप तीन Subject कौन कौन से हैं वो यहाँ पर आप देख लीजिएगा दोस्तों। हिंदी मीडियम का एक रह गया है और इंग्लिश मीडियम के रह गए हैं दो Subject के। ओके, अब चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि आपके जो Exam होने वाले हैं दोस्तों, कि जो आपके Exam कब तक होने वाले हैं या कब तक जो कि जारी किए जाएंगे आपके Exam. तो इसके लिए दोस्तों क्या है, एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि आ चुका है। आपने वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं देखा है तो वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख लीजिएगा, जैसा कि आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा होगा। तो इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्या बोला गया है दोस्तों, इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्लियर बोल दिया गया है। तो दोस्तों इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्लियर बोल दिया गया है कि जो आपके जो Exam होने वाले हैं वो जिस दिन लॉकडाउन समाप्त हो जाएगा उस लॉकडाउन समाप्ति के 10 दिन के अंदर आपके जो कि Exam स्टार्ट कर दिए जाएंगे। जिस दिन आपका लॉकडाउन समाप्त होगा, लॉकडाउन के 10 दिन के उपरांत, उपरांत का मतलब होता है 10 दिन बाद। जैसे कि हमारा जो लॉकडाउन होगा वो 14 मार्च को ख़त्म होने वाला है। 14 मार्च को जैसे ही हमारा जो कि लॉकडाउन समाप्त होता है और उसके 10 दिन बाद यानी कि 25 अप्रैल से हमारा जो टाइम टेबल घोषित कर दिया जाएगा। 10 दिन उपरांत का मतलब होता है बाद में। अगर ये बोलता कि 10 दिन के अंदर तो आपका 15 से लेकर 25 के बीच में जो कि टाइम टेबल आ जाता, लेकिन अब जो आपका टाइम टेबल घोषित किया जाएगा वो आपका टाइम टेबल घोषित किया जाएगा दोस्तों 25 अप्रैल। 25 अप्रैल को टाइम टेबल घोषित होता है तो उसके 3 दिन के अंदर यानी कि आपके जो टाइम टेबल हट्टा जो सॉरी आपके जो Exam है तो दोस्तों जो आपके जो Exam है अट्ठाईस अप्रैल से होना स्टार्ट हो जाएंगे। ओके दोस्तों, हमारे अच्छे समझ में आ गया होगा। तीन Exam आपके रह गए हैं, हिंदी जो कि हिंदी मीडियम वाले के एक Exam रह गए तेईस मार्च को जो होना था हिंदी स्पेशल का यानी कि हिंदी विशिष्ट का, और इंग्लिश मीडियम वालों के दो Exam रह गए हैं दोस्तों, एक इंग्लिश स्पेशल का और एक हिंदी जनरल का, दो Exam इनके रह गए हैं। तो दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ कि समझ में आ गया होगा। यहाँ पर क्लियर बोल भी दिया है, दस दिन के उपरांत यानी कि पच्चीस अप्रैल का आपका टाइम टेबल घोषित कर दिया जाएगा और अट्ठाईस अप्रैल से आपके Exam स्टार्ट होने का प्रोसेस चालू हो जाएगा। तो आप अपनी तैयारी को जारी रखें। आपका Exam जैसे ही स्टार्ट होता है मैं आपको जो कि वीडियो के माध्यम से आपको टाइम टेबल बता दूंगा। तो जो भी चैनल पहली बार विजिट करें, रिक्वेस्ट करूँ चैनल को जरूर Subscribe कर लेना है। दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट और करूँगा दोस्तों, एक छोटी सी रिक्वेस्ट और करूँगा दोस्तों, अगर आपने मुझे दोस्तों अगर आपने मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो ज़रूर मुझे Instagram पर फॉलो कर लेना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो भी आपके डाउट होते हैं वो मुझे Instagram पर आप बता सकते हैं। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय।